नमस्कार दोस्तों, VK Knowledge Electrical में आपका स्वागत है। ऑब्जेक्टिव प्रश्नों का टॉपिक लेकर हम एक बार फिर उपस्थित हैं। इस टॉपिक में ट्रांसफार्मर से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न है। ट्रांसफार्मर के लगभग सभी टॉपिक से एक एक प्रश्न है। कुल 22 प्रश्न है इस वीडियो में। आप सभी प्रश्नों को लास्ट तक जरूर देखें, दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर करें। चलिए प्रश्नों से शुरुआत करेंगे। सबसे पहले प्रश्न संख्या एक है कि निम्न में से कौन सा कारक ट्रांसफार्मर में परिवर्तित नहीं होता है, यानी जो ऑप्शन अपन को दिए गए हैं उसमें से ऐसा कौन सा फैक्टर है जो ट्रांसफार्मर में परिवर्तित नहीं होता है, बोले तो प्राइमरी और सेकेंडरी में एक समान होता है। देखिए, ट्रांसफार्मर वोल्टेज को परिवर्तित करता है, हम सब जानते हैं, क्योंकि वोल्टेज को स्टेप अप या स्टेप डाउन करने के लिए ट्रांसफार्मर का उपयोग किया जाता है। जब ट्रांसफार्मर वोल्टेज को परिवर्तित करता है तो करंट परिवर्तित उसमें हो जाती है, यानी धारा का मान अपने आप ही परिवर्तित हो जाता है। और अगर वोल्टेज स्टेप अप होता है तो करंट स्टेप डाउन हो जाती है। लेकिन फ्रीक्वेंसी का मान जो है वो ट्रांसफार्मर की प्राइमरी और सेकेंडरी में एक समान रहता है और ये वो कारक है जो परिवर्तित नहीं होता है, यानी करंट और वोल्टेज चेंजेज होते हैं जबकि फ्रीक्वेंसी में कोई चेंजेज नहीं आता है। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर होगा सी, कि ट्रांसफार्मर के फ्रीक्वेंसी जो है वो परिवर्तित नहीं होती। आसान सा प्रश्न है। अगला सेकंड क्वेश्चन है कि उच्च फ्रीक्वेंसी के ट्रांसफार्मर में प्रयुक्त कोर की धातु कौन सी होती है। देखिए, ट्रांसफार्मर में आपको रिपीट करवा दें दोबारा एक बार, ट्रांसफार्मर में वायु कोर होती नहीं है, हम लोहे कोर का उपयोग करते हैं, क्योंकि वायु कोर की तुलना में लोहे कोर का प्रतिष्ठम यानी रिलक्टेंस कम होता है और मजबूत फ्लक्स मिलता है। इन प्राइमरी से सेकेंडरी के बीच लीकेज फ्लक्स कम हो जाता है और ग्रंथित फ्लक्स का मान अधिक होता है, जिससे सेकेंडरी में ईएमएफ अधिक उत्पन्न हो सकता है। अब लोहे में अगर बात करें तो कास्ट आयरन की कोर भी नहीं होती, आपको ध्यान रखना है, क्योंकि कास्ट आयरन कोर नहीं बॉडी बनाने के काम आता है। अब बचे सिलिकॉन स्टील और फेराइट धातु, तो ध्यान रखना जैसा कि इस प्रश्न में पूछा गया है, उच्च फ्रीक्वेंसी के ट्रांसफार्मर के बारे में जब पूछा जाता है तो उनमें फेराइट कोर होती है, यानी इस प्रश्न के हिसाब से उत्तर होगा सी। लेकिन मान लीजिए कि इस उच्च फ्रीक्वेंसी की जगह अपन से उच्च शक्ति के ट्रांसफार्मर अगर पूछा जाता, यानी हाई पावर ट्रांसफार्मर की कोर होती, तब उत्तर कर देते बी सिलिकॉन स्टील, यानी सिलिकॉन स्टील उच्च शक्ति के ट्रांसफार्मर की कोर होती है, जबकि उच्च फ्रीक्वेंसी के ट्रांसफार्मर की कोर फेराइट कोर होती है। तो इस प्रश्न का उत्तर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टेप अप ट्रांसफार्मर में क्या होगा, यानी अपन को ऑप्शन दिए गए हैं और इनमें रिलेशन अपन से पूछा गया है, यानी क्या संबंध पाया जाता है स्टेप अप ट्रांसफार्मर अगर हो तो। ध्यान रखिएगा, इस तरह के जो रिलेशन जैसा ऑप्शन में दिया गया था तो वोल्ट बटे टर्न है, और इस तरह के संबंधों को हम वोल्ट प्रति टर्न कहते हैं, यानी कि एक टर्न के लिए कितने वोल्ट वाइंडिंग में उत्पन्न हो रहे थे। तो फ्रेंड्स आपको ध्यान रखना है, ट्रांसफार्मर स्टेप अप हो या स्टेप डाउन हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। एक ट्रांसफार्मर की प्राइमरी और सेकेंडरी में वोल्ट प्रति टर्न कह दो या टर्न प्रति वोल्ट कह दो, हमेशा ध्यान रखना है एक बराबर होता है। एक ट्रांसफार्मर की प्राइमरी और सेकेंडरी में वोल्ट प्रति टर्न और टर्न प्रति वोल्ट का मान हमेशा बराबर होता है, चाहे वो ट्रांसफार्मर स्टेप अप हो या स्टेप डाउन हो। तो इस प्रश्न का उत्तर अपना ए हो जाएगा कि V1 बटे एन वन का जो रेशो होगा वो V2 बटे एन टू के रेशो के बराबर होगा। आप इसको एग्जाम्पल के थ्रू करके भी देख सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन कि स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर में रेशियो का मान कितना होगा। देखिए स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर में अब किसी भी रेशियो के लिए अगर अपन कैलकुलेशन करें तो रेशियो का मान एन टू बटे एन वन मान लीजिए टर्न रेशियो लेते हैं तो सेकेंडरी के टर्न हमेशा कम होते हैं। मान लीजिए सेकेंडरी के टर्न 50 है और प्राइमरी के 100 है तो उत्तर 0.5 आया। तो स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर में रेशियो का मान हमेशा हमेशा इकाई से कम होता है, यानी जितनी भी वैल्यू आएगी उससे अपना एक अधिक ही होगा, यानी रेशियो का मान इकाई से कम होता है। तो इस प्रश्न का उत्तर कर देंगे अपन सी। अगर ये प्रश्न अपन से स्टेप अप ट्रांसफार्मर के लिए पूछा जाता तो फिर डी आता, यानी रेशियो का मान इकाई से अधिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक ट्रांसफार्मर की दक्षता उच्चतम तब होती है। ट्रांसफार्मर की मैक्सिमम एफिशिएंसी के बारे में पूछा गया तो ध्यान रखना है ट्रांसफार्मर में दक्षता हानियों के संबंध में मैक्सिमम तब होती है जब लोहे हानि का मान ताम्र हानि के मान के बराबर हो, यानी आयरन लॉस और कॉपर लॉस जब बराबर हो तब एक ट्रांसफार्मर की एफिशिएंसी मैक्सिमम होती है। अगर भार के संदर्भ में उच्चतम दक्षता हो तो ध्यान रखना है डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर में 50% भार पर होती है और पावर ट्रांसफार्मर में फुल लोड पर, यानी 100% लोड पर जो निर्धारित मान होता है उस पर दक्षता उच्चतम होती है। हानियों के संदर्भ में तब होती है जब कोर लॉस कॉपर लॉस के बराबर हो जाए। ट्रांसफार्मर में हम इसको यूँ भी कह सकते हैं फिक्स लॉस वेरिएबल लॉस के बराबर हो जाए। नेक्स्ट छठा प्रश्न है कि एक ट्रांसफार्मर में दो तिहाई भार पर यानी दो बटे तीन लोड पर कॉपर लॉस का मान 1600 वाट है तो पूर्ण भार पर ताम्र हानि का मान कितना होगा। फ्रेंड्स इस तरह के प्रश्न जब भी आपको दिए जाए तो ध्यान रखना है कि दिया गया जो पावर होती है ये आप P मान लीजिए और इस दी गई भार को आप धारा मान लीजिए, यानी I और P अपने पास आ गए। ऐसे प्रश्नों में आपको R ज्ञात करना है और R ज्ञात करने के लिए सूत्र लगेगा P बटे आई स्क्वेयर। और ध्यान रखिएगा कि जितना वाइंडिंग का R होता है फुल लोड पर उतना ही कॉपर लॉस माना जाता है, यानी पूर्ण भार पर ट्रांसफार्मर में कॉपर लॉस और रेजिस्टेंस का मान बराबर होता है। तो अगर हम इस विधि से रेजिस्टेंस का मान ज्ञात कर दें तो जो रेजिस्टेंस का मान आएगा वही फुल लोड का कॉपर लॉस होगा। अब देखिए पावर का मान तो 1600 वाट था, आई स्क्वायर का इसमें भाग देना है तो दो बटे तीन की अपन स्क्वायर करेंगे तो चार हो जाएगा और नौ चला जाएगा ऊपर, क्योंकि हमें दो बटे तीन आई स्क्वायर का भाग देना था और स्क्वायर भी करना था। तो जब अपन इसको हल करेंगे तो ये उत्तर आएगा छत्तीस सौ वाट, यानी तीन हज़ार छः सौ वाट। तो इस प्रश्न का उत्तर कर देंगे अपन बी। नेक्स्ट अगला प्रश्न है कि नो लोड पर एक ट्रांसफार्मर द्वारा ली गई धारा फुल लोड धारा का कितनी होती है। ध्यान रखना, नो लोड पर एक ट्रांसफार्मर के द्वारा ली गई धारा फुल लोड करंट का दो से पाँच प्रतिशत तक होती है। लेकिन मान लीजिए कि यही प्रश्न ट्रांसफार्मर की जगह इंडक्शन मोटर में होता तो एक थ्री फेज की इंडक्शन मोटर की नो लोड पर ली गई धारा उसके फुल लोड धारा का तीस से चालीस प्रतिशत तक होती है। यानी अगर इंडक्शन मोटर में प्रश्न अपन से पूछा जाता तो सी उत्तर कर देते, तीस से चालीस प्रतिशत नो लोड धारा होती है। लेकिन ट्रांसफार्मर में अगर अपन से पूछा जाए तो दो से पाँच प्रतिशत होती है, यानी इसका ए उत्तर होगा। नेक्स्ट आठवां प्रश्न है, कॉपर लॉस ज्ञात करने के लिए प्रयुक्त टेस्ट कौन सा है। देखिए इस प्रश्न में चार ऑप्शन दिए गए हैं, चार टेस्ट का नाम दिया गया है। हम आपको चारों टेस्ट के बारे में एक एक करके बताएंगे। पहले इस कॉपर लॉस का ही देख लेते हैं। देखो हानियाँ ट्रांसफार्मर में दो होती है, एक iron loss, copper loss. Iron loss ज्ञात करने के लिए ओपन सर्किट टेस्ट और कॉपर लॉस ज्ञात करने के लिए शॉर्ट सर्किट टेस्ट किया जाता है। यानी इस प्रश्न का उत्तर होगा बी, शॉर्ट सर्किट टेस्ट। लेकिन अब सब ऑप्शन को अगर अपन देखें तो ओपन सर्किट टेस्ट ये होता है आयरन लॉस ज्ञात करने के लिए। यानी अगर अपन से लोहे हानि का मान ज्ञात करने के लिए पूछा जाता तो अपन ए कर देते, यानी आयरन लॉस का मान होता है। अगर बात करें अपन नो लोड टेस्ट के बारे में तो नो लोड टेस्ट वैसे तो ओपन सर्किट के जैसा ही होता है, लेकिन ये नो लोड वर्किंग कार्य प्रणाली वो भी एक अलग चैप्टर है। तो इसके लिए फिर ऑप्शन अपन देंगे चुंबकीय धारा और हानियाँ, यानी कि एक्टिव धारा और मैग्नेटाइजिंग करंट, दो प्रकार की धाराएं होती हैं, चुंबकन धारा, मैग्नेटाइजिंग करंट और हानियाँ ज्ञात करने के लिए नो लोड टेस्ट किया जाता है। हालांकि नो लोड पर हमें ट्रांसफार्मर के पावर फैक्टर का पता लग जाता है, तो वो मैग्नेटाइजिंग करंट से ही लगा था। और नेक्स्ट डी ऑप्शन है संपन्नर टेस्ट। तो ये जो संपन्नर टेस्ट होता है ये ट्रांसफार्मर में एफिशिएंसी ज्ञात करने के लिए होता है, दक्षता ज्ञात करने के लिए संपन्नर टेस्ट होता है। तो ये ए बी सी डी चारों टेस्ट हो गए, चार तरह के उत्तर हो गए। नेक्स्ट नौवां प्रश्न है कि फुल लोड पर एक ट्रांसफार्मर में आयरन लॉस और कॉपर लॉस का मान क्रमशः एक हज़ार वाट और बारह सौ वाट है। हाफ लोड पर लॉसेज क्रमशः कितने होंगे? यानी पूर्ण भार पर अपन को मान दिया गया है जबकि आधे लोड पर पूछा है। तो फ्रेंड्स एक बात आपको ध्यान रखनी है कि ट्रांसफार्मर में लोहे हानि यानी आयरन लॉस जो होता है वो फिक्स लॉस होता है, जिसका इसका जितना मान फुल लोड पर होता है उतना ही हाफ लोड पर होता है। अब देखिए आयरन लॉस का मान यहाँ पर 1000 वाट दिया गया है, इसलिए आधे लोड पर भी आयरन लॉस का मान 1000 वाट ही होगा। अब 1000 वाट के ऑप्शन ए और डी दो ही है, यानी श्योर हो गया कि बी और सी उत्तर तो नहीं होगा। अब देखिए दूसरी बात, कॉपर लॉस फिक्स लॉस है नहीं तो 1200 वाट हो नहीं सकता। कॉपर लॉस भार के आधार पर बदलता रहता है और कितना बदलता है वो भी देख लीजिए। जब हम भार को आधा कर देते हैं, जैसा इस प्रश्न में दिया गया है, फुल लोड से हाफ लोड कर रहे हैं, तो जब ट्रांसफार्मर में भार आधा होता है तो कॉपर लॉस एक बटे चार हो जाता है, यानी कॉपर लॉस यानी ताम्र हानि एक चौथाई रह जाती है। तो जो कॉपर लॉस 1200 वाट थी वो 300 वाट रह जाएगी और इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा डी, यानी कॉपर लॉस 300 वाट हो जाएगा 1200 की जगह और आयरन लॉस 1000 वाट की जगह 1000 वाट ही रहेगा। तो इस नौवें प्रश्न का डी उत्तर होगा। नेक्स्ट दसवां प्रश्न है कि एक ट्रांसफार्मर की नो लोड करंट आरोपित वोल्टेज से होती कैसे। देखिए फ्रेंड्स ध्यान रखना है, नो लोड पर ट्रांसफार्मर चुंबकीय सर्किट की श्रेणी में आता है, मैग्नेटाइजिंग सर्किट में, या यूँ कह दीजिए कि इंडक्टिव लोड की श्रेणी में आता है, क्योंकि इसका पावर फैक्टर 0.1 से 0.2 लेगिंग होता है। नो लोड पर ट्रांसफार्मर का पावर फैक्टर 0.1 से 0.2 और लेगिंग होता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अब एक चीज़ तो ये ध्यान रखनी है कि मैग्नेटाइजिंग करंट होती है यानी इंडक्टिव प्रकार का है तो लेगिंग होगा, और लेगिंग के लिए ऑप्शन फिर या तो बी होगा या फिर डी होगा। अब देखो पावर फैक्टर कम होने का मतलब होता है कि फेज अंतर उतना ही अधिक है, पावर फैक्टर घटने का मतलब है फेज अंतर उतना ही अधिक है, तो वो लगभग 75 डिग्री लेग करती है। तो इस प्रश्न का उत्तर अपन कर देंगे बी, यानी नो लोड करंट जो होती है वो लगभग 75 डिग्री के आसपास लेगिंग होती है, इसलिए ट्रांसफार्मर का नो लोड पर पावर फैक्टर कम होता है। अगला ग्यारहवां प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, ध्यान से देखिएगा। प्रश्न ये है कि स्टार डेल्टा संयोजित एक ट्रांसफार्मर की प्राइमरी और सेकेंडरी की लाइन वोल्टेज के बीच कोणीय विस्थापन का मान कितना होगा। एंगुलर डिस्प्लेसमेंट पूछा गया है प्राइमरी और सेकेंडरी की लाइन वोल्टेज, यानी वीएल प्राइमरी का और वीएल सेकेंडरी का। फ्रेंड्स ध्यान रखना है, ट्रांसफार्मर के बारे में आपको मैं बताऊंगा तो सुन लीजिए ध्यान से। एक ट्रांसफार्मर में फेज अंतर के बारे में तीन बातें होती है, वैसे चार होती है। प्राइमरी और सेकेंडरी में जीरो डिग्री का फेज अंतर हो सकता है, 180 डिग्री का फेज अंतर हो सकता है, माइनस के 30 डिग्री का हो सकता है और प्लस के 30 डिग्री का हो सकता है। और ये सिचुएशन रहती है इनके संयोजन की। देखिए स्टार स्टार संयोजन अगर इस तरह से हो तो इनमें जीरो डिग्री का फेज अंतर है। अगर डेल्टा डेल्टा संयोजन इस तरह का हो तो इनमें जीरो डिग्री का फेज अंतर है। लेकिन स्टार स्टार संयोजन अगर इस तरह से हो तो इनमें 180 डिग्री का फेज अंतर होता है, और अगर डेल्टा डेल्टा संयोजन इस तरह से हो तो इनमें 180 डिग्री का फेज अंतर रहता है। अब बात करते हैं 30 डिग्री के, तो ध्यान रखना है 30 डिग्री की सिचुएशन ये होती है कि कनेक्शन स्टार और डेल्टा ही होगा, कनेक्शन डेल्टा या स्टार होगा, इन दोनों में पोजीशन 30 डिग्री की आती है। अब आपको ध्यान ये रखना है कि इनके संयोजन किस तरह से होते हैं, यानी इतनी सी बात ये आती है कि स्टार और डेल्टा आते हैं ना, तब या तो प्लस का 30 होगा या माइनस का 30 होगा, लेकिन अंतर 30 डिग्री का होगा। इसके लिए ये होता है कि स्टार में और डेल्टा में हमने कौन-कौन से टर्मिनल शॉर्ट किए, ये इस बात पर निर्भर करता है, और ये घड़ी के एक बजे की पोजीशन या 11 बजे की पोजीशन दर्शाते हैं, तब ऐसा होता है। तो इस प्रश्न में देखो स्टार डेल्टा दिया गया सिर्फ, और ऑप्शन में अपन को केवल और केवल एक ही ऑप्शन 30 डिग्री का दिया गया, इसलिए जब भी स्टार डेल्टा आ जाएगा तो उत्तर कितना होगा, 30 डिग्री का होगा। मान लीजिए इस प्रश्न में ये होता इस तरह से दो स्टार, तो फिर 180 डिग्री का अंतर कर देते। मान लीजिए कि इस प्रश्न में यूँ होता इस तरह से दो डेल्टा, तब भी 180 डिग्री का अंतर करते। 90 डिग्री का अंतर होता नहीं है, 0 डिग्री है वो होता है तब जब एक जैसे स्टार और एक जैसे डेल्टा अगर संयोजित होते तब। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ए, 30 डिग्री होगा। नेक्स्ट बारहवां प्रश्न है, अच्छा प्रश्न ये भी है, ये एक सवाल है कि एक लाइन में 3200 एम्पियर ओब्लिक 5 एम्पियर की सीटी लगी है, यानी लाइन में एक सीटी लगी है और उस सीटी का रेशियो कितना है, 3200 बाई पाँच का है। तो सीटी की जो सेकेंडरी है उस साइड एक एमीटर जुड़ा हुआ है और वो एमीटर हमें 2.8 एम्पियर की रीडिंग देता है। तो वास्तविक लाइन धारा की गणना करो कितना होगा। फ्रेंड्स ध्यान रखना है सीटी में वास्तविक लाइन धारा अगर ज्ञात करनी हो तो सूत्र होता है सी टी आर यानी करंट ट्रांसफार्मर का रेशो इंटू एमीटर की रीडिंग, यानी सीटी का जो रेशो है उसको एमीटर की रीडिंग से मल्टीप्लाई कर दीजिए। सीटी का रेशो कैसे निकलता है कि सीटी की प्राइमरी करंट बटे सीटी की सेकेंडरी करंट। अब प्राइमरी करंट यहाँ पर 3200 एम्पियर है और सेकेंडरी करंट यहाँ पर 5 एम्पियर है, तो 3200 बटे पाँच इंटू दो पॉइंट आठ। इस प्रश्न को आप हल करके देखना फ्रेंड्स, उत्तर आ जाएगा। और इस प्रश्न का उत्तर होगा ए कि सत्रह सौ बानवे एम्पियर की धारा प्राइमरी में चल रही है। देखिए सीटी रेशियो का मतलब यही होता है कि अगर सेकेंडरी साइड में 5 एम्पियर आएगी तो मतलब प्राइमरी में 3200 एम्पियर है। अब देखो सेकेंडरी साइड में अगर 2.5 होती तो 1600 उत्तर होता, सीधी सी बात है, यानी उत्तर 1600 से कुछ एक अधिक है, सत्रह सौ बानवे एम्पियर इसका उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि एक ट्रांसफार्मर 80 किलोवाट भार को 0.8 लैगिंग पावर फैक्टर पर 100 एम्पियर की भार धारा सप्लाई करता है, ट्रांसफार्मर की केवीए रेटिंग कितनी होगी? फ्रेंड्स प्रश्न को हल करने के दो तरीके हैं अपने पास। एक तो देखो केवीए रेटिंग ज्ञात करनी हो तो बड़ा आसान तरीका ये है कि किलोवाट में पावर फैक्टर का भाग दे दो, यानी किलोवाट बटे पावर फैक्टर अगर कर दें तो केवी रेटिंग आ जाती है। देखो किलोवाट अपन को दिया 80 और पावर फैक्टर का मान 0.8 है। अगर हम इस प्रश्न को हल करें तो उत्तर आएगा 100 के वी ए ऑप्शन हो जाएगा। लेकिन इसी प्रश्न को अगर हम दूसरे तरीके से भी सॉल्व करना चाहें तो दूसरा तरीका ये है कि पहले अपन किलोवाट का उपयोग करते हुए वोल्टेज का मान ज्ञात कर सकते थे, क्योंकि किलोवाट कैसे कैलकुलेट हुआ, V into I into cos phi, और इसमें हमने 1000 का भाग दिया तो वो किलोवाट आया। इससे अपन को वोल्टेज मिल जाएगी क्योंकि आई और कोस फाई दे रखा है और किलोवाट की रेटिंग दे रखी है, है ना। तो इससे अपन वोल्टेज ज्ञात कर सकते थे और फिर वी आई बटे एक हज़ार करते तो वो अपना के वी रेटिंग भी कैलकुलेट कर सकते थे। तो इस प्रश्न का उत्तर होगा ए कि हंड्रेड के वी ए का ट्रांसफार्मर है। नेक्स्ट अगला चौदहवां प्रश्न है कि एक तीन फेज डेल्टा ट्रांसफार्मर में, यानी थ्री फेज का कोई डेल्टा था और उसमें एक एलिमेंट जल गया तो आउटपुट कितनी होगी। फ्रेंड्स प्रश्न थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, आपको ध्यान रखना है। देखिए वैसे तो इसमें कंफ्यूजन कोई है नहीं क्योंकि ऑप्शन में 33% दिया ही नहीं। मैं आपको दो बातें बताने जा रहा हूँ, ध्यान से आपको समझना होगा फ्रेंड्स, याद रखिएगा। देखो डेल्टा में क्या होता है, हमने एक बार शायद पहले भी बात की थी पॉलीफेज सप्लाई सिस्टम में जब टॉपिक पढ़ा तब। डेल्टा में यदि एक एलिमेंट या वाइंडिंग ओपन हो जाती है तो उसकी शक्ति खपत पूर्व मान की एक बटा तीन रह जाती है, यानी एक तिहाई हो जाती है। बोलें तो पावर आउटपुट जो उसकी होती है वो 33% ही रह जाती है, लेकिन पावर आउटपुट नहीं, ये पावर कंजप्शन थी, यानी शक्ति खपत के बारे में। अगर जैसे सपोज करो ये ट्रांसफार्मर करना होकर ये इंडक्शन मोटर का वर्शन होता कि तीन फेज इंडक्शन मोटर में एक जल गया तो मोटर की शक्ति खपत घट जाती है। सपोज करो मोटर किसी समय 100 किलोवाट का कंजप्शन करवा रही थी तो अब मोटर 33 किलोवाट ही शक्ति खपत कराएगी, ये बचत हो जाती है। लेकिन अगर हम बात करें पावर आउटपुट के लिए, जैसा कि ट्रांसफार्मर करता है, तो एक एलिमेंट ओपन होने का मतलब है कि ये बन गया एक तरह से वीवी कनेक्शन या ओपन डेल्टा। वीवी कनेक्शन जो होता है वो अपने रेटिंग का 58% भार उठाता है, यानी वो 58% लोड अपन को आउटपुट में देता है। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा, सी होगा कि रेटिंग का 58% जो है वो आउटपुट में मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्कॉट कनेक्शन में टीजर ट्रांसफार्मर पर टेपिंग कितने के लिए होती है। देखिए फ्रेंड्स, पहले तो ये बात करेंगे स्कॉट कनेक्शन क्या होता है। तो स्कॉट कनेक्शन होता है ट्रांसफार्मर में तीन फेज सप्लाई को दो फेज सप्लाई में कन्वर्ट करने के लिए और दो फेज सप्लाई को तीन फेज सप्लाई में कन्वर्ट करने के लिए, यानी तीन को दो में और दो को तीन में जब कन्वर्ट करना हो तो हम स्कॉट कनेक्शन का उपयोग करते हैं। लेकिन स्कॉट कनेक्शन के लिए क्या होता है वह भी आपको ध्यान रखना होगा। तो दो सिंग, सिंगल फेज ट्रांसफार्मर हम इसमें काम में लेते हैं।
एक जो होता है उसको हम मेन ट्रांसफार्मर कहते हैं और दूसरा जो होता है उसको हम टीजर ट्रांसफार्मर कहते हैं। मेन ट्रांसफार्मर किन्हीं भी दो फेजों से जुड़ जाता है, आर और वाई से मान लीजिए, तो टीजर ट्रांसफार्मर की वाइंडिंग को एक सिरा तो यहीं से मिलता है, मैं जो फेज रह गया, लेकिन दूसरा इसको मेन ट्रांसफार्मर की 50% टेपिंग से मिलता है। अब इस टीजर ट्रांसफार्मर में दो बिहेव होते हैं, एक फेज का और एक न्यूट्रल का। तो सवाल ये था कि हम टीजर ट्रांसफार्मर में टेपिंग कितने पर निकालते हैं, तो प्रश्न ये था कि टीजर ट्रांसफार्मर के कितने हिस्से में से न्यूट्रल निकलता है। तो ध्यान रखना है छियासी पॉइंट छः प्रतिशत भाग से एक टेपिंग निकलती है और वो भी प्राइमरी साइड पर निकलती है। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर होगा ए कि टीजर ट्रांसफार्मर की प्राइमरी में छियासी प्रतिशत पर एक टेपिंग होगी, जहां से हम फेज और न्यूट्रल के लिए निकालते हैं। यानी दो बटा तीन भाग के आसपास लगभग जो होगा वहां से तो अपन एक तिहाई भाग के लिए न्यूट्रल, दो तिहाई भाग के लिए फेज रखते हैं, तो 86% से अपन फेज निकालते हैं। तो इस प्रश्न का उत्तर होगा ए। अगर सवाल ये होता कि टीजर ट्रांसफार्मर को सप्लाई देने के लिए मेन ट्रांसफार्मर के किस हिस्से में स्टेपिंग निकालते हैं, तो उसकी प्राइमरी के 50% हिस्से में से निकालते हैं। अगला प्रश्न है कि एक ट्रांसफार्मर में स्ट्रेसिस हानि को उचित का उपयोग करके कम किया जा सकता है। यानी सवाल सीधा सा ये है कि ट्रांसफार्मर में स्ट्रेसिस हानि कम कैसे की जा सकती है। देखिए हम सब जानते हैं कि ट्रांसफार्मर की कोर सिलिकॉन स्टील की क्यों लेते हैं, तो इसका अपन जवाब देते हैं कि कोर में स्ट्रेसिस हानि कम करना, यानी स्ट्रेसिस हानि जो है वो कोर की धातु पर निर्भर करती है, मटेरियल पर निर्भर करती है। यानी ये इस बात पर निर्भर करती है कि हमने कोर की धातु कौन सी ली है ना, तो कोर की धातु को कम करके उचित पदार्थ का उपयोग करके हम स्ट्रेसिस हानि को कम कर सकते हैं। जैसे सिलिकॉन स्टील को लिया तो इसमें स्ट्रेसिस हानि कम होती है, तो कोर का पदार्थ यानी इसका ए उत्तर हो जाएगा कि कोर के पदार्थ का चयन करके हम स्ट्रेसिस हानि को कम कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रांसफार्मर में प्रयुक्त ऑयल प्रदान करता है, यानी ऑयल हमें क्या-क्या प्रदान करता है। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, ट्रांसफार्मर में ऑयल, वैसे तो ऑयल के तीन काम होते हैं और वो है कूलिंग, इंसुलेशन और ल्यूब्रिकेशन। यानी वो शीतलन का काम भी करता है, इंसुलेशन यानी अचालक का काम भी करता है और ल्यूब्रिकेशन यानी स्नेहक का काम भी करता है। लेकिन ट्रांसफार्मर में ध्यान रखना है आपको, क्योंकि ल्यूब्रिकेशन का मतलब होता है स्नेहक, और स्नेहक की आवश्यकता हमें वहीं पड़ती है जहां घर्षण होता हो। अब ट्रांसफार्मर में कोई रोटेटिंग पार्ट नहीं होता है, ट्रांसफार्मर एक स्टैटिक मशीन है, इसलिए वहाँ पर किसी प्रकार का घर्षण होता नहीं है, तो हमें ल्यूब्रिकेशन की आवश्यकता नहीं होती है। इसलिए ट्रांसफार्मर में प्रयुक्त ऑयल का काम केवल और केवल कूलिंग और इंसुलेशन देना है। यानी इस प्रश्न का उत्तर होगा सी, कि वो वहाँ पर शीतलन और अचालकता प्रदान करने के लिए होता है। वो वाइंडिंग को ठंडा रखने के लिए, वो वाइंडिंग को इंसुलेशन प्रदान करने के काम भी करता है। तो इस प्रश्न का उत्तर होगा C, cooling and insulation oil transformer प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ट्रांसफार्मर ऑयल की ब्रेकडाउन वोल्टेज सामान्यतः कितनी होती है? ट्रांसफार्मर ऑयल की ब्रेकडाउन वोल्टेज सामान्यतः 30 किलो वोल्ट होती है, यानी 30 किलो वोल्ट ट्रांसफार्मर ऑयल की ब्रेकडाउन वोल्टेज होती है। हालाँकि जब तापमान प्रभावित होता है, परिवर्तित होता है, तब ये ब्रेकडाउन वोल्टेज प्रभावित जरूर होती है। यानी टेम्परेचर बहुत अधिक हो तो ब्रेकडाउन वोल्टेज कुछ कम हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक ट्रांसफार्मर में कंजर्वेटर का कार्य क्या है? देखिए, ट्रांसफार्मर में ये सुरक्षा युक्ति तब लगती है जब ट्रांसफार्मर ऑयल कूलिंग प्रकार का हो, और ये एक प्रकार का ऑक्सिलरी ऑयल टैंक है। यानी कंजर्वेटर क्या है ट्रांसफार्मर के लिए? एक प्रकार का ऑक्सिलरी ऑयल टैंक है और ये मेन ऑयल टैंक के ठीक ऊपर लगाया जाता है। यानी मेन ऑयल टैंक जो अपना है उसके ठीक ऊपर अपन लगाते हैं। मेन टैंक में जब भी तेल की कमी होती है तब ये क्षतिपूर्ति करता है। अगर किसी कारणवश मेन टैंक में तेल का प्रसार अधिक हो जाता है तब ये उसमें प्रसार के दौरान तेल को वापस भी ले लेता है, यानी एक अतिरिक्त क्षेत्रफल भी प्रदान करता है, यूँ कह सकते हैं। यानी कंजर्वेटर मेन टैंक में तेल के प्रसार और संकुचन दोनों से सुरक्षा प्रदान करेगा। किसी भी कारणवश से मेन टैंक में अगर प्रसार आने से तेल अधिक हो गया तब भी देगा और कमी होने पर भी देगा। तो इस प्रश्न का उत्तर है सी, तेल के प्रसार और संकुचन से सुरक्षा। नेक्स्ट देखिए, इसी में ए ऑप्शन है नमी प्रवेश को रोकना। तो नमी के प्रवेश रोकने के लिए हम सिलिका जेल लगाते हैं और ब्रीदर जो लगाया जाता है वो श्वसन क्रिया कंप्लीट करने के लिए लगाया जाता है। यानी अगर ब्रीदर नहीं हो तो कंजर्वेटर का जो ऑयल होता है वो मेन टैंक में नहीं जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक ट्रांसफार्मर में के ट्रांसफार्मर के ब्रीदर में प्रयुक्त रसायन कौन सा है? यानी ब्रीदर में जो नमी सोखने के लिए हम रसायन भरते हैं तो वो सिलिका जेल होती है। यानी ट्रांसफार्मर के ब्रीदर में जब श्वसन क्रिया होती है उस दौरान जो वायु कंजर्वेटर में प्रवेश करती है वो नमी युक्त होती है, तो उसकी नमी सोखने के लिए हम सिलिका जेल प्रयोग करते हैं। सिलिका जेल का काम नमी सोखना है। अब नमी सोखने के लिए सिलिका जेल की बात करें तो इसके रंग पर बात करते हैं। फ्रेंड्स, बहुत से स्टूडेंट्स को कन्फ्यूजन रहती है, तो ये मैं आपकी यहाँ पर क्लियर करना चाहूँगा, आप ध्यान से सुन लीजिए। सिलिका जेल के बारे में ये कहा जाता है कि जब नई सिलिका जेल हो, हम ध्यान रखना बुक के अकॉर्डिंग बात कर रहे हैं फ्रेंड्स, क्योंकि अगर हम बाई चांस ऑब्जेक्शन लगाना हो तो बुक के अकॉर्डिंग ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं। तो नई सिलिका जेल होती है वो सफ़ेद या हल्की नीली होती है बुक के अनुसार। मैं आपको दोनों चीज़ें बताऊंगा, एक्चुअल में क्या होता है वो भी मैं बताऊंगा और बुक में क्या दिया। बुक के अकॉर्डिंग ये है कि न्यू जो सिलिका जेल होती है वो सफ़ेद या फिर हल्की गुलाबी होती है, यानी लाइट पिंक अपन जिनको कहते हैं। और जब वो सिलिका जेल नमी सोख लेती है उसके बाद में वो नीली हो जाती है। हालाँकि प्रैक्टिकली ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। प्रैक्टिकली नई सिलिका जेल जो होती है वो नीली होती है और नमी सोखने के बाद वो सफ़ेद या हल्की गुलाबी हो जाती है। इंटरनेट पर भी आपको इसी तरह के ऑप्शन मिल जाएँगे। अब फ्रेंड्स, हमें क्या करना चाहिए, मैं इस पर भी बात कर रहा हूँ। तो देखिए, हमें एज पर बुक हल करना चाहिए, क्योंकि अगर हम किसी प्रश्न में ऑब्जेक्शन लगाएँगे तो बुक का रेफरेंस देके ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बकोल्ज रिले का उपयोग कब किया जाता है? यानी ऐसा कौन सा ट्रांसफार्मर है जिसमें बकोल्ज रिले, देखो एयर कूलिंग में कोई काम नहीं है, वेल्डिंग ट्रांसफार्मर में कोई काम नहीं है। बकोल्ज रिले का उपयोग हम केवल और केवल ऑयल कूलिंग में ट्रांसफार्मर में काम में लेंगे। यानी ऑयल कूलिंग ट्रांसफार्मर हो तभी हम breather, conservator, Buchholz relay, temperature gauge इस तरह की चीज़ें लगाएँगे, अदरवाइज इनकी ज़रूरत हमें नहीं होती। बकोल्ज रिले करती क्या है ट्रांसफार्मर में? तो जब भी कोई दोष आता है तो अलार्म देकर सूचित भी करती है और सुरक्षा प्रदान भी करती है। ये कंजर्वेटर और मेन ऑयल टैंक के बीच में लगाई जाती है, तेल और गैस दाब सिद्धांत पर आधारित होती है। ध्यान रखना है, एकमात्र बकोल्ज रिले ही इस प्रकार की रिले है जो केवल ट्रांसफार्मर में लगती है। अन्य सभी रिले जो under current, over current, under voltage, over voltage और अर्थ फॉल्ट, ये जितने भी रिले होती है ये मोटरों में भी लगती है, ट्रांसफार्मर में भी लगती है। लेकिन बकोल्ज रिले एकमात्र ऐसी रिले है जो केवल और केवल ट्रांसफार्मर में प्रयोग की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक ट्रांसफार्मर में लोहे हानि का मान 100 वाट है और इसका तुल्य प्रतिरोध 0.25 ओम है। ट्रांसफार्मर की अधिकतम दक्षता पर आउटपुट धारा कितनी होगी? फ्रेंड्स, सीधी सी बात यह है कि अगर हमें धारा ज्ञात करनी हो तो ट्रांसफार्मर में करंट ज्ञात करने के लिए लॉसेज के संदर्भ में P बराबर आई स्क्वायर इंटू आर होता है। यानी अगर हमें कॉपर लॉस मिल जाए तो हम धारा ज्ञात कर सकते हैं, क्योंकि हमें तुल्य प्रतिरोध 0.25 ओम दे रखा है, कॉपर लॉस का मान नहीं दे रखा। लेकिन प्रश्न में एक इस तरह की लैंग्वेज यूज की जिससे हम समझ सकते हैं कि कॉपर लॉस का मान कितना है। देखिए, अधिकतम दक्षता, ट्रांसफार्मर की अधिकतम दक्षता तब होती है जब लोहे हानि का मान ताम्र हानि के मान के बराबर हो। यानी कॉपर लॉस का मान भी कितना दिया गया है, हमें 100 वाट ही दिया गया है, क्योंकि अधिकतम पर धारा पूछी है। तो देखिए फ्रेंड्स, धारा ज्ञात करने के लिए जो सूत्र होगा वो हो जाएगा कि आई बराबर पी बटे आर का अंडर रूट। पावर हम जो कॉपर लॉस है वो 100 वाट मानेंगे, क्योंकि लोहे हानि का मान 100 वाट है और अधिकतम दक्षता पर कॉपर लॉस और आयरन लॉस बराबर होते हैं, इसलिए वो भी 100 वाट हो जाएगी। रेजिस्टेंस का मान 0.25 ओम हमें दे रखा था, इसका हम रूट करेंगे। जब इसको अपन सोल्व करेंगे तो इसका उत्तर आएगा 400, और 400 को जब रूट निकाल करके हम हल करेंगे तो उत्तर आएगा 20 एम्पियर। यानी 20 एम्पियर धारा पर अधिकतम दक्षता होगी, क्योंकि 20 एम्पियर धारा और 0.25 ओम रेजिस्टेंस मानते हुए अगर अपन कॉपर लॉस कैलकुलेट करें तो 100 वाट ही आएगा। कॉपर लॉस 100 वाट हो गया, आयरन लॉस 100 वाट है, तो ट्रांसफार्मर की दक्षता मैक्सिमम होती है।